रादे रादे भक्तों चैस्री कृष्णा बिहारी जी की खृपा हम सभी पर बनी रहे इसी आसा के साथ हमारे इस चैनल गौरो गुंजन गोपाल में आपका हार्दिक अविनंदन है जी हां भक्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको निर्जला एकादसी के बारे मे बताएंगे वैसे तो बहुत सारे व्रत हैं लेकिन एकादसी व्रत का अपना अलगे महत्व है कहते हैं यदि भागवत की प्राप्ति करनी है यदि भागवान की प्राप्ति करनी है दान, पुन्य, यग्जी सभी को सफल करना है तो हमें एकादसी का व्रत अवस्य करना चाह एकदशी का वरत सभी प्रत्तों में श्रेश्ट है वैसे तो पूरे एक साल में 24 एकदशी होती है क्रिश्न पक्ष की एकदशी और सुक्ल पक्ष की एकदशी लेकिन आधिक मास होने पर या 26 एकदशियों के रूप में हो जाता है इन सभी एकदशियों का अपना एक अलगी महात्व है इन 24 एकदशियों में सबसे महत्य पूर्ण है निर्जला एकदशी जिहां भक्तों कहा जाता है यदि आप पूरे साल कोई एकदशी का उपवास ना रह सको तो मात्र निर्जला एकदशी का उपवास रखने से उन सभी ए आत्रेक यही ऐसा वरत है जिससे हमें भगवत की प्राप्ती होती है और हमें मोक्ष भी प्राप्त होता है अर्थात एकदशी का वरत करने से हमें हरिवास मिलता है और भगवत की प्राप्ती होती है निर्जला एकदशी वैसे तो बिना अन्य जल के रहा जाता है निर्जला आ सकते हैं एकदशी नियमो का पालन करते हुए फलाहार व्रत भी कर सकते हैं एकदशी का अर्थ है ग्यारा अर्थात पांच ज्यानेंद्रिया पांच कर्मेंद्रिया और एक मन इसी को ग्यारस कहा जाता है अर्थात एकदशी का व्रत कहा जाता है इस व्रत के दिन जितना हो सके भगवान का चिंतन, भूजा, भाजान इत्यादी करते रहना चाहिए एका दशी के दिन दिया गया दान, पुण्ने, अच्छे कर्म सब कुछ फालित होते हैं एका दशी के दिन जितना हो सके मन करम वचन से हमें स्वयम को भगवान को समर्पण कर देना चाहिए यदि कोई व्यक्ति ब्रत रहने में समर्थ है तो उस दिन उसे चावल नहीं खाना चाहिए कहा जाता है कि इस दिन चावल खाने से हम पाप युक्त हो जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि एका दशी के दिन चावल निशेद होता है इसलिए यदि आवरत रहने में सक्षम नहीं है किसी कारण वस किसी विमारी की वज़े से आवरत नहीं रह पा रहा है तो चावल को छोड़ कर आप अन्य चीजें भी खा सकते हैं जी हाँ वक्तों अब आईए जानते हैं कि इस वरत की पुज़ा विधी क्या है और इसे कैसे करना चाहिए सरप्रथम स्री हरी जी का और माता लक्षमी का आसन बिछाईए उनका एक हो सुरा सिंगासन तयार करिए उस पर भगवान विष्णू और लक्षमी मा की प्रतिमा रखे यदि प्रतिमा नहीं है तो आप फोटो या तस्वीर जो भी आपके पास है वो आप रख सकते हैं उसके पशात कलस स्थास्त ना करिए कलस स्थापित करने पर उसमें स्वास्तिक बनाईए जल में हल्दी, तेल, गोड, अंगा जल, कपूर, लॉंग, इत्यादी सुगंदी चीजे उसमें डालिए इसके पशात उसपर आम का पलो, असुक का पलो या पान का पलो जो भी आपके पास है वो उसपर रख कर उसपर नारियल रखिए और भगवान के सामने गृत का दीपक जलाईए और भोग में भगवान जी को रितुफोल फल जैसे आम, खर भूजा, खीरा, इत्यादी, रसे वाले फलों का भोग लगाईए कहा जाता है कि इससे हमारे स्रीहरी जी को सीतलता प्रदान होती है इस प्रकार ब्रत का संकर्प लेते हुए एक मिट्टी का गहडा रखिए उसमें जल भरिए उसमें हो सके तो चीनी, गोड या सर्वत जो आपके पास हो वो उसमें रख कर उपर से ढग कर उस पे खर भूजा रखिए घड़ी पर स्वास्तिक बनाए इस प्रकार घड़ा रख कर एक हाथ वाला पंखा भी रखिए या सब प्रभु के आगे रख कर मन में संकल्प करिए कि हे नात कि मैंने जो ये व्रत किया है वह फले थो और हमारे दिये गए दान को आप स्विकार करो इस तरह इस व्रत का विधी विधान है वैसे तो पूजा में बहुत सारे नियम है परन्तु यथा शक्ति जो आप से हो सके वो आप पूजा में रख सकते हैं दान भी बहुत सारी चीजों का होता है कहा जाता है कि इस दिन का दान भगवान स्रीहरी को प्राप्त होता है वैसे तो बहुत सारे दान किये जाते हैं परन्तु इस दिन मीन दान हमारा जल का होता है यदि आप निरजल उपवास रखते हैं तो जल का ही दान होता है जल और फल दोनों की दान से हमें मोख की प्राप्ती होती है जी हाँ भक्तों यथा शक्ति जो आपके पास हो आप उसका दान करिए जो भी है वो प्रेम से करिए मेरे प्रभू तो सिर्फ प्रेम के भूखे हैं उन्हें अगर आप प्रेम से एक प्यारी सी मुस्कान भी देते हो तो उस पर भी हमारे प्रभूरी जिते हैं जी हाँ वक्तों तो आएए सुनते हैं निर्जला एकादशी की कथा यह कथा महाभारतकाल की है महाभारतकाल की समय में माताकुंती और पाचु पांडो एकादशी का वृत करते थे एक बार की बात है पांडो पुत्रभीम महार्शी वेद व्याजी से कहते हैं कि यह परमादर्णिय मुनिवर मेरे परिवार के सभी सदस्य एकादशी का वृत करते हैं और वे मुझे भी एवरत रखने को कहते हैं लेकिन मैं वरत रहने में असमर्थ हूँ क्योंकि मुझसे भूखा नहीं रहा जाता है अता आप मुझे कृपा करके बताए बिना उपवास किये एका दशी का फल कैसे प्राप्त हो इस पर महार्शे वेद व्यास भोले हे व्रकोदर मैं तुम्हारी इस पीड़ा को समझ सकता हूँ उन्होंने भीम से कहा कि तुम निर्जला एकादशी का वरत करो क्योंकि तुम पूरे साल वरत रहने में असमर्थ हो अतह एक मात्र निर्जला एकादशी का वरत ऐसा है जिसको एक दिन उप्वास करने से तुम्हें पूरे साल की एकादशीों का फल प्राप्त होगा इस पर भीम ने कहा अवस्य महार्शी जी मैं एक दिन का वरत करने में सक्षम हूँ इस पर उन्होंने कहा कि इस दिन अन और जल दोनों का त्याग करना पड़ता है वो भी मनुस्य एकादशी तिति के सोर्योदय से अदसी सोर्योदय तक बिना जल के रहता है और सच्ची स्रधा से स्री हरे विश्नु का इसमरण करते हुए इस वरत का पालन करता है उसे पूरी साल के सभी एकादशियों का फल प्राप्त होता है इस पर महार्शी वेद्याजी के वचनों को सुन कर पांडु पुत्र भीम ने भी आवरत किया और पाप मुक्त हो गय जिहां भक्तों भीम के द्वारा इस वरत को सुरू करने पर इससे भीम सेनी कादशिय के नाम से भी जाना जाता है जिहां भक्तों माननेता है कि इस वरत को रखने से पूजा और दान करने से वरती के जीवन में सदेव सुक सम्रधी बनी रहती है और स्रीहरी के हिरदय में हमेशा वास मिलता है वासांसारिक सुकों को भोगते वे अन्त में विश्नु धाम को प्राप्त होता है और उसे मोक्ष की प्राप्ती होती है जिहां भक्तों एकदशी का यावरत अत्य अन्त भल लायक है पुराणों के अनुसार तो पाच वर्स के बाद और बुजुर्गों को छोड़ कर अन्य सभी वेक्तियों को इस तुरी पुरुस लोगों को यावरत करना चाहिए श्री हरी के नाम, रूप, गुण और लीला रूपी प्रसाद को लेते हुए इस वरत को अवस्य करना चाहिए और प्रभु से यही प्रातना करनी चाहिए कि हे नात मैं आपको कभी भूलू नहीं जब तक यह जीवन है तब तक मैं आपका गोड़गान करता रहूं निहा भक्तों हमारी प्रभु से यही आसा है उनसे हमारी यही विंती है कि एकादशी वरत करने वाले सभी वरतदारियों की प्रार्थना, दान, पुर्णे को फलित करें और उन्हें स्री हरी का वास मिले यह जीवन स्री हरी का गोड़गान करते हुए उनका स्मरण करते हुए बीते और स्री हरी जिसे यही प्रात्ना है कि हे नात हे सावरे हमारे इस प्रात्ना को स्विकार करिये इतनी किरपा सावरे बनाए रखना मरते दम तक सेवा में लगाए रखना जी हाँ भक्तों इसी उमीद के साथ इस री हरी हमारे इस प्रात्ना को आवसे स्विकारेंगे आप सभी को राधे राधे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नए सोच के साथ तब तक के लिए राधे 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 भक्तों चैस्री कृष्णा बिहारे जी की ख्रपा हम सभी पर बनी रहे इस स्यासा के साथ हमारे इस चैनल गौरो गुंजन गुपाल में आपका हाधे का विनंदन है जी हाँ बक्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको निर्जला एकादसी के बारे में बताएंगे वैसे तो बहुत सारे वरत हैं लेकिन एकादसी वरत का अपना अलगे महत्व है कहते हैं यदि भागवत की प्राप्ति करनी है यदि भागवान की प्राप्ति करनी है दान, कुण्य, यग्गी सभी को सफल करना है तो हमें एकादसी का वरत अवस्य करना चाहिए एकदशी का वरत सभी प्रतों में श्रेश्ट है बैसे तो फूरे एक साल में 24 एकदशी होती है कृष्ण पक्ष की एकदशी और सुक्ल पक्ष की एकदशी लेकिन आधिक मास होने पर या 26 एकदशियों के रूप में हो जाता है इन सभी एकादसियों का अपना एक अलगी महात्व है इन 24 एकादसियों में सबसे महत्य फूर्ण है निर्जला एकादसी जिहां भक्तों कहा जाता है यदि आप पूरी साल कोई एकादसी का उपवास ना रह सको तो मात्र निर्जला एकादसी का उपवास रखने से उन सभी ए एकदशीयों का फल हमें प्राप्त हो जाता है जी हां भक्तु मात्रेक यही ऐसा वरत है जिससे हमें भगवत की प्राप्ती होती है और हमें मोक्ष भी प्राप्त होता है अर्थात एकदशी का वरत करने से हमें हरिवास मिलता है और भगवत की प्राप्ती होती है निर्जला ए ब्रथा शक्ति यदि आप निर्जला वृत ना रह सके तो फलाहार भी रह सकते हैं। एकदशी नियमों का पालन करते हुए फलाहार व्रत भी कर सकते हैं एकदशी का अर्थ है ग्यारा अर्थात पांच ग्यानेंद्रिया पांच कर्मेंद्रिया और एक मन इसी को ग्यारस कहा जाता है अर्थात एकदशी का व्रत कहा जाता है इस ब्रत के दिन जितना हो सके भगवान का चिंतन, पूजा, भजान इत्यादी करते रहना चाहिए एका दशी के दिन दिया गया दान, पुण्ण, अच्छे कर्म सब कुछ फालित होते हैं एक दशी के दिन जितना हो सके मन करम वचन से हमें स्वयम को भगवान को समर्पन कर देना चाहिए यदि कोई व्यक्ति ब्रत रहने में समर्थ है तो उस दिन उसे चावल नहीं खाना चाहिए कहा जाता है कि इस दिन चावल खाने से हम पाप युक्त हो जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि एक दशी के दिन चावल निशेद होता है इसलिए यदि आवरत रहने में सक्षम नहीं है किसी कारणवस किसी विमारी की वज़े से आवरत नहीं रह पा रहा हैं तो चावल को छोड़ कर आप अन्व चीज़ें भी खा सकते हैं जी हाँ वक्तों अब आईए जानते हैं कि इस वरत की पुजा विधी क्या है और इसे कैसे करना चाहिए सर प्रथम स्री हरी जी का और माता लक्षमी का आसन बिछाएं उनका एक हो सुरा सिंगासन तयार करिए उस पर भगवान विष्णू और लक्षमी मा की प्रतिमा रखे यदि प्रतिमा नहीं है तो आप फोटो या तज़वीर जो भी आपके पास है वो आप रख सकते हैं उसके पश्यात कलस स्थास्त ना करिए कलस स्थापित करने पर उसमें स्वास्तिक बनाईए जल में हल्दी, तिल, गोड, अंगा जल, कपूर, लॉंग, इत्यादी सुगंदी चीज़े उसमें डालिए इसके पश्यात उसपर आम का पलो, असुक का पलो या पान का पलो जो भी आपके पास है वो उसपर रख कर उसपर नारियल रखिए और भगवान के सामने गृत का दीपक जलाईए और भोग में भगवान जी को रितुफोल फल जैसे आम, खर भूजा, खीरा, इत्यादी, रसे वाले फलों का भोग लगाईए कहा जाता है कि इससे हमारे स्रीहरी जी को सीतलता प्रदान होती है इस प्रकार ब्रत का संकर्प लेते हुए एक मिट्टी का गहडा रखिए उसमें जल भरिए उसमें हो सके तो चीनी, गोड या सर्वत जो आपके पास हो वो उसमें रखकर उपर से ढग कर उस पे खर भूजा रखिए घड़ी पर स्वास्तिक बनाए इस प्रकार घड़ा रखकर एक हाथ वाला पंखा भी रखिए या सब प्रभु के आगे रखकर मन में संकल्प करिए कि हे नात कि मैंने जो ये व्रत किया है वाफले थो और हमारे दिये गए दान को आप स्विकार करो इस तरह इस व्रत का विधी विधान है वैसे तो पूजा में बहुत सारे नियम है परन्तु यथा शक्ति जो आप से हो सके वो आप पूजा में रख सकते हैं दान भी बहुत सारी चीजों का होता है कहा जाता है कि इस दिन का दान भगवान स्रीहरी को प्राप्त होता है वैसे तो बहुत सारे दान किये जाते हैं परन्तु इस दिन मीन दान हमारा जल का होता है यदि आप निर्जल उपवास रखते हैं तो जल का ही दान होता है जल और फल दोनों की दान से हमें मोख की प्राप्ती होती है जी हाँ भक्तों यथा शक्ति जो आपके पास हो आप उसका दान करिए जो भी है वो प्रेम से करिए मेरे प्रभू तो सिर्फ प्रेम के भूखे हैं उन्हें अगर आप प्रेम से एक प्यारी सी मुस्कान भी देते हो तो उस पर भी हमारे प्रभूरी जिते हैं जी हाँ वक्तों तो आईए सुनते हैं निर्जला एकादशी की कथा यह कथा महाभारतकाल की है महाभारतकाल की समय में माता कुंती और पाचु पांडो एकादशी का व्रत करते थे एक बार की बात है पांडो पुत्रभीम महार्शी वेद व्याजी से कहते हैं कि यह परमादार्णिय मुनिवर मेरे परिवार के सभी सदस्य एकादशी का व्रत करते हैं और वे मुझे भी ये वरत रखने को कहते हैं लेकिन मैं वरत रहने में असमर्थ हूँ क्योंकि मुझसे भूखा नहीं रहा जाता है अता आप मुझे कृपा करके बताए बिना उपवास किये एका दशी का फल कैसे प्राप्त हो मैं तुम्हारी इस बीड़ा को समझ सकता हूँ उन्होंने भीम से कहा कि तुम निर्जला एका दशी का वरत करो क्योंकि तुम पूरे साल वरत रहने में असमर्थ हो अताः एक मात्र निर्जला एका दशी का वरत ऐसा है जिसको एक दिन उप्वास करने से तुम्हें पूरे साल की एका दशीयों का फल प्राप्त होगा इस पर भीम ने कहा अवस्स मार्थ सी जी मैं एक दिन का वरत करने में सक्षम हूँ इस पर उन्होंने कहा कि इस दिन अन और जल दोनों का त्याग करना पड़ता है वो भी मनुस्य एका दशी तिती के सोर्योदय से अदसी सोर्योदय तक बिना जल के रहता है और सच्ची स्रधा से स्री हरे विश्नु का स्मरण करते हुए इस वरत का पालन करता है उसे पूरी साल के सभी एका दशीयों का फल प्राप्त होता है इस पर महाल सीवेद व्याजी के वचनों को सुनकर पांडु पुत्र भीम ने भिया वरत किया और पाप मुक्त हो गए जीहाँ भक्तों भीम के द्वारा इस वरत को सुरू करने पर इससे भीम से नियी का दशी के नाम से भी जाना जाता है जीहाँ भक्तों माननेता है कि इस वरत को रखने से पूजा और दान करने से वरती के जीवन में सदेव सुक सम्रधी बनी रहती है और स्रीहरी के हिरदय में हमेशा वास मिलता है वासांसारिक सुकों को भोगते हुए अन्त में विश्नु धाम को प्राप्त होता है और उसे मौक्ष की प्राप्ती होती है जीहाँ भक्तों एकादशी का यावरत अत्यांत फल लायक है पुराणों के अनुसार तो पाँच वर्स के बाद और बुजुर्गों को छोड़ कर अन्य सभी व्यक्तियों को इस्तुरी पुरुस लोगों को यावरत करना चाहिए श्री हरी के नाम, रूप, गुण और लीला रूपी पुरुसाद को लेते हुए इस वर्त को अवस्य करना चाहिए और प्रभु से यही ब्रातना करनी चाहिए कि हे नात मैं आपको कभी भूलू नहीं जब तक यह जीवन है तब तक मैं आपका गुणगान करता रहूँ निहा भक्तों हमारी प्रभु से यही आसा है उनसे हमारी यही विंती है कि एकादशिवरत करने वाले सविवरतदारियों की प्रार्थना दान पुर्णे को फलित करें और उन्हें स्रीहरी का वास मिले यह जीवन स्रीहरी का गुणगान करते हुए उनका श्मरण करते हुए बीते और स्रीहरी जिसे यही प्रातना है कि हे नात हे सावरे हमारे इस प्रातना को स्विकार करिए इतनी किरपा सावरे बनाए रखना मरते दम तक सेवा में लगाए रखना जी हाँ भक्तों इसी उमीद के साथ इस ठीहरी हमारे इस प्रात्ना को आवसे स्विकारेंगे आप सभी को राधे राधे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ एक नई सोच के साथ तब तक के लिए राधे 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 भक्तों चैस्री कृष्णा बिहारी जी की खृपा हम सभी पर बनी रहे इसी आसा के साथ हमारे इस चैनल गौरो गुंजन गोपाल में आपका हार्दिक अविनन्दन है जी हाँ भक्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको निर्जला एक दसी के बारे म बताएंगे वैसे तो बहुत सारे व्रत हैं लेकिन एक दसी व्रत का अपना अलगे महत्व है कहते हैं यदि भागवत की प्राप्ति करनी है यदि भागवान की प्राप्ति करनी है दान, कुण्य, यग्गी सभी को सफल करना है तो हमें एक दसी का व्रत अवस्य करना एकदसी का वरत सभी प्रत्टों में श्रेष्ठ है बैसे तो पूरे एक साल में 24 एकदसी होती है कृष्ण पक्ष की एकदसी और सुक्ल पक्ष की एकदसी लेकिन आधिक मास होने पर या 26 एकदसीयों के रूप में हो जाता है इन सभी एकादसियों का अपना एक अलगी महात्व है इन 24 एकादसियों में सबसे महात्य फूर्ण है निर्जला एकादसी जिहां भक्तों कहा जाता है यदि आप पूरी साल कोई एकादसी का उपवास ना रह सको तो मात्र निर्जला एकादशी का उपवास रखने से उन सभी एकादशीयों का फल हमें प्राप्त हो जाता है जी हाँ भक्तु मात्र एक यही ऐसा वरत है जिससे हमें भगवत की प्राप्ती होती है और हमें मोक्ष भी प्राप्त होता है अर्थात एकदशी का वरत करने से हमें हरिवास मिलता है और भगवत की प्राप्ती होती है निर्जला एकदशी वैसे तो बिना अन्य जल के रहा जाता है निर्जला अर्थात बिना जल के उपवास रहना परन्तु यथा शक्ति यदि आप निर्जला व्रत ना रह सकें तो फलाहार भी रह सकते हैं एकदशी नियमों का पालन करते हुए फलाहार व्रत भी कर सकते हैं एकदशी का अर्थ है ग्यारा अर्थात पांच ग्यानेंद्रिया पांच कर्मेंद्रिया और एक मन इसी को ग्यारस कहा जाता है अर्थात एकदशी का व्रत कहा जाता है इस व्रत के दिन जितना हो सके भगवान का चिंतन, भूजा, भाजन इत्यादी करते रहना चाहिए एकदशी के दिन दिया गया दान, पुण्न, अच्छे कर्म सब कुछ फलित होते हैं एकदशी के दिन जितना हो सके मन करम वचन से हमें स्वयम को भगवान को समर्पन कर देना चाहिए यदि कोई व्यक्ति ब्रत रहने में असमर्थ है तो उस दिन उसे चावल नहीं खाना चाहिए कहा जाता है कि इस दिन चावल खाने से हम पाप युक्त हो जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि एकदशी के दिन चावल निशेद होता है इसलिए यदि आवरत रहने में सक्षम नहीं हैं किसी कारण वस किसी विमारी की वज़े से आवरत नहीं रह पा रहे हैं तो चावल को छोड़ कर आप अन्व चीजें भी खा सकते हैं जी हाँ वक्तों अब आईए जानते हैं कि इस वरत की पुजा विधी क्या है और इसे कैसे करना चाहिए सरप्रथम स्री हरी जी का और माता लक्षमी का आसन बिछाए उनका एक हो सुरा सिंगासन तयार करिए उस पर भगवान विष्णू और लक्षमी मा की प्रतिमा रखे यदि प्रतिमा नहीं है तो आप फोटो या तस्वीर जो भी आपके पास है वो आप रख सकते हैं उसकी पश्यात कलस अस्थास्त ना करिए कलस अस्थापित करने पर उसमें स्वास्तिक बनाईए जल में हल्दी, तिल, गोड, अंगा जल, कपूर, लॉंग, इत्यादी सुगंधि चीजे उसमें डालिए इसके पश्यात उसपर आम का पलो, असुक का पलो या पान का पलो जो भी आपके पास है वो उसपर रख कर उसपर नारियल रखिए और भगवान के सामने गृत का दीपक जलाईए और भोग में भगवान जी को रितुफोल फल जैसे आम, खर भूजा, खीरा, इत्यादी, रसे वाले फलों का भोग लगाईए कहा जाता है कि इससे हमारे स्रीहरी जी को सीतलता प्रदान होती है इस प्रकार व्रत का संकर्प लेते हुए एक मिट्टी का गहडा रखिए उसमें जल भरिये उसमें हो सके तो चीनी, गोड या सर्वत जो आपके पास हो वो उसमें रखकर उपर से ढग कर उस पे खर भूजा रखिए घड़ी पर स्वास्तिक बनाए इस प्रकार घड़ा रखकर एक हाथ वाला पंखा भी रखिए या सब प्रभु के आगे रखकर मन में संकल्प करिए कि हे नात कि मैंने जो ये व्रत किया है वाफले थो और हमारे दिये गए दान को आप स्विकार करो इस तरह इस व्रत का विधी विधान है वैसे तो पूजा में बहुत सारे नियम है परन्तु यथा शक्ति जो आपसे हो सके वो आप पूजा में रख सकते हैं दान भी बहुत सारी चीजों का होता है कहा जाता है कि इस दिन का दान भगवान स्रीहरी को प्राप्त होता है वैसे तो बहुत सारे दान किये जाते हैं परन्तु इस दिन मीन दान हमारा जल का होता है यदि आप निरजल उपवास रखते हैं तो जल का ही दान होता है जल और फल दोनों की दान से हमें मोख की प्राप्ति होती है जी हाँ भक्तों यथा शक्ति जो आपके पास हो आप उसका दान करिये जो भी है वो प्रेम से करिये मेरे प्रभू तो सिर्फ प्रेम के भूखे हैं उन्हें अगर आप प्रेम से एक प्यारी सी मुस्कान भी देते हो तो उस पर भी हमारे प्रभूरी जिते हैं जी हां वक्तों तो आइये सुनते हैं निर्जला एकादशी की कथा यह कथा महाभारतकाल की है महा भारत काल के समय में माता कुंती और पाचु पांडो एका दशी का वरत करते थे एक बार की बात है पांडो पुत्र भीम महार्शी वेद व्याजी से कहते हैं कि ये परमादार्णिय मुनिवर मेरे परिवार के सभी सदस्य एका दशी का वरत करते हैं और वे मुझे भी एवरत रखने को कहते हैं लेकिन मैं वरत रहने में असमर्थ हूँ क्योंकि मुझसे भूखा नहीं रहा जाता है अता आप मुझे कृपा करके बताए बिना उपवास किये एका दशी का फल कैसे प्राप्त हो मैं तुम्हारी इस पीड़ा को समझ सकता हूँ उन्होंने भीम से कहा कि तुम निर्जला एका दशी का वरत करो क्योंकि तुम पूरे साल वरत रहने में असमर्थ हो अताह एक मात्र निर्जला एका दशी का वरत ऐसा है जिसको एक दिन उप्वास करने से तुम्हें पूरे साल की एक अदशियों का फल प्राप्त होगा इस पर भी इम ने कहा अवश्स महारसी जी मैं एक दिन कवरत करने में सक्षम हूँ इस पर उन्होंने कहा कि इस दिन अन और जल दोनों का त्याग करना पड़ता है वो भी मनुस्य एक दशी तिति के सोर्योदय से अदसी सोर्योदय तक बिना जल के रहता है और सच्ची स्रधा से स्री हरे विश्नु का स्मरण करते हुए इस वरत का पालन करता है उसे पूरे साल के सभी एक अदशियों का फल प्राप्त होता है इस पर महाल सीवेध्याजी के वचनों को सुनकर पांडु पुत्र भीम ने भी आवरत किया और पाप मुक्त हो गय जीहां भक्तों भीम के द्वारा इस वरत को सुरू करने पर इसे भीम से निई का दश्य के नाम से भी जाना जाता है जिहां भक्तों माननेता है कि इस वरत को रखने से पूजा और दान करने से वरती के जीवन में सदेव सुक सम्रधी बनी रहती है और स्रीहरी के हिरदय में हमेशा वास मिलता है वासांसारिक सुकों को भोगते वे अन्त में विश्णु धाम को प्राप्त होता है और उसे मोक्ष की प्राप्ती होती है जिहां भक्तों एकदशी का यावरत अत्य अन्त फल लायक है पुराणों की अनुसार तो पाँच वर्स के बाद और बुजुर्गों को छोड़ कर अन्य सभी वेक्तियों को इस्तुरी पुरुस लोगों को यावरत करना चाहिए श्री हरी के नाम, रूप, गुण और लीला रूपी पुरुसाद को लेते हुए इस वरत को अवस्य करना चाहिए और प्रभु से यही ब्रातना करनी चाहिए कि हे नात मैं आपको कभी भूलू नहीं जब तक यह जीवन है तब तक मैं आपका गुणगान करता रहूँ निहा भक्तों हमारी प्रभु से यही आसा है उनसे हमारी यही विंती है कि एकादशी वरत करने वाले सविवरत दारियों की प्रार्थना दान पुर्णे को फलित करें और उन्हें स्रीहरी का वास मिले यह जीवन स्रीहरी का गुणगान करते हुए उनका श्मरण करते हुए बीते और स्रीहरी जी से यही प्रातना है कि हे नात हे सावरे हमारे इस प्रातना को स्विकार करिए इतनी किरपा सावरे बनाए रखना मरते दम तक सेवा में लगाए रखना जी हाँ भक्तों इसी उमीद के साथ इस री हरी हमारे इस प्रात्ना को आवसे स्विकारेंगे आप सभी को राधे राधे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नए सोच के साथ तब तक के लिए राधे राधे